हेलो दोस्तों, नमस्कार। अपने इस यूट्यूब चैनल पे मैं आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं tgtwe पोस्ट के लिए जो पिछले रिक्रूटमेंट में कट ऑफ गई थी उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे और साथ ही साथ में देखेंगे कि कितने सारे कैंडिडेट थे जिन्होंने रिटन एग्जाम में पार्टिसिपेट किया और किन, कितने लोगों को इंटरव्यू के लिए कॉल की गई थी, कितनी सीट्स थी, सारा कुछ डिटेल में डिस्कस करेंगे। और उसके लिए हम जो रेफरेंस में लेंगे वो केंद्रीय विद्यालय संगठन की साइट पे ही पड़े हुए डॉक्यूमेंट्स को लेंगे ताकि जो डेटा हो वो एक्चुअल हो, करेक्ट हो, क्योंकि कुछ यूट्यूब चैनल पे जो कट ऑफ बताई जा रही है वो एक्चुअल कट ऑफ से कहीं ना कहीं थोड़ा उसमें अंतर है, दो चार नंबर ऊपर चार पाँच नंबर नीचे, और आप समझते हैं चार पाँच नंबर में बहुत सारे कैंडिडेट आ जाते हैं, तो वो कट ऑफ का आइडिया सही नहीं मिल रहा है वहाँ पे। तो अगर आप कट ऑफ का सही आइडिया लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, पक्का आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, हम सबसे पहले देखेंगे कि पिछली बार कितनी सीट एडवर्टाइज थी। तो आप देखिए, हमने ओपन कर रखा है आपके सामने list of selected candidate, finally selected candidate है ये for the post of tgtwe against the advertisement number 14। तो जितने लोग सेलेक्ट हैं उतनी सीट थी। तो आप ये देख सकते हैं कि अगर जनरल कैटेगरी में यहाँ पे बात की जाए, अनरिजर्व कैटेगरी में बात किया जाए, यहाँ देखिए अनरिजर्व कैटेगरी लिखा हुआ है, तो अनरिजर्व कैटेगरी में जब नीचे की तरफ आते हैं तो टोटल 49 कैंडिडेट जो है सेलेक्टेड है। अनरिजर्व में टोटल 49 कैंडिडेट सेलेक्टेड है। उसके बाद ओबीसी की बात करें, ओबीसी में आप देखेंगे तो यहाँ पे ओबीसी शुरू हो रहा है। ओबीसी में जो total number of candidate selected थे वो थे हमारे पास 28, तो 28 ओबीसी की सीट थी। और साथ ही साथ में हम नीचे की तरफ आए एससी कैटेगरी में देखें तो एससी कैटेगरी में हमारे पास 30 सीट्स थी उस बार, तो 30 लोग ये सेलेक्टेड थे। और एसटी कैटेगरी में 7 कैंडिडेट्स थे। तो टोटल मिला के सबको जोड़ेंगे तो आपको आता है 114, यानी पिछली बार जो टोटल नंबर ऑफ सीट थी वो 114 तो थी, जबकि अब की बार 339 है। तो ये दोनों को दिमाग में रखेंगे हम। आगे दोस्तों हम देखना चाहेंगे कि उस बार जो रिटेन एग्जाम था उसमें कितने कैंडिडेट बैठे थे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है result, result of written test for the post of tgtwe against KVS advertisement number 14। उसमें जो रिटेन टेस्ट में जितने लोग बैठे थे उनके सभी के मार्क्स है। तो हाईएस्ट मार्क्स आप यहाँ पे देख लीजिए, उस पर उमेश चंद्रा के हाईएस्ट मार्क्स 119 थे और ये हाईएस्ट मार्क्स है 150 में से, क्योंकि पिछली बार जो है 150 का पेपर हुआ था तो 150 में से हाईएस्ट 119 मार्क्स थे। और आप देखेंगे कितने लोग अपीयर हुए थे, तो अगर इसको स्क्रॉल डाउन नीचे की तरफ किया जाए तो आप देखें नीचे की तरफ हम करें तो हम आपको दिखाते हैं। हाँ, लास्ट में आप देखेंगे यहाँ पे 11,945 कैंडिडेट जो थे जो रिटन एग्जाम में बैठे थे, जो तीन उसमें से जीरो पाए थे, 5 5 2 मार्क्स ये पाने वाले भी लोग थे। तो टोटल यानी कैंडिडेट जो अपीयर हुए थे 11,945 और टोटल सीट कितनी थी 114। अब देखते हैं कि जो कट ऑफ था वो कितना था, रिटर्न का कट ऑफ कितना था और फाइनल कट ऑफ कितना था। तो दोस्तों अगर हम बात करें रिटर्न के कट ऑफ की तो आप ये देख सकते हैं केंद्रीय विद्यालय संगठन द्वारा जारी किया गया लेटर 24/1/2019 का लेटर है, जिसमें लिखा गया है कि जो एग्जाम 22/12 और 23/12/2018 में हुए थे उसके जो इंटरव्यू का शेड्यूल दिया है कि किसका इंटरव्यू कब होगा tgtwe का दो दिन था इंटरव्यू, आप यहाँ पे देख सकते हैं तेरह फरवरी और चौदह फरवरी को नोएडा में। तो आप समझ लीजिए लगभग पचास दिन का टाइम, रिटन एग्जाम के बाद पचास दिन का टाइम मिल जा रहा है इंटरव्यू के लिए। और कट ऑफ की बात यहाँ हम करने आए थे, तो tgtwe की जो कट ऑफ है वो जनरल, ऐसे देखिए यहाँ पे general, OBC, SC, ST, OH, VH, HH, ये जो, जो है कुछ विजुअली हैंडीकैप्ड या कुछ हैंडीकैप्ड लोगों के लिए है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए जनरल के लिए जो था वो कट ऑफ, थोड़ा नीचे कर लेते हैं, हाँ जनरल के लिए जो कट ऑफ था वो 106 और ओबीसी के लिए 105, ये रिटर्न का है और ऑब्वियसली रिटर्न का है तो 150 में से है, तो ध्यान रखिएगा एक सौ वन फिफ्टी में से 106 कट ऑफ था जनरल का, 105 ओबीसी का, तिरानवे है एससी का, 90 है एसटी का। उसके बाद जो हैंडीकैप्ड लोग हैं उनका 93, 79 और 75 है। दोस्तों रिटर्न का कट ऑफ देखने के बाद हमारे दिमाग में ये आ रहा होगा कि वन इस टू कितने लोगों को इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट किया जाता है। जैसे 114 सीट थी तो कितने लोगों को इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था, तो उस लिस्ट को भी देख लेते हैं। तो दोस्तों स्क्रीन पे अभी आपके सामने एक और पीडीएफ ओपन हो गया, इसमें लिखा हुआ है यहाँ पे written plus interview marks for the post of tgtwe against the advertisement number 14। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ओवरऑल ये बनाया गया था कि 119 मार्क्स जो है आ, कैसे कैसे हुआ है ये, हाँ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नेहा वर्मा जैसे ये, ये चला मेरिट वाइज बना गया कि फाइनल मेरिट कैसे बनी है। तो इसमें आप देखेंगे कि जो इंटरव्यू और उसके मार्क्स हैं, रिटर्न के मार्क्स है, यहाँ पे है रिटर्न के मार्क्स, यहाँ पे रिटर्न के मार्क्स इस कॉलम में आप देख सकते हैं, इस कॉलम में जो 119, 119 और 119, 118 ऐसे करके हैं, जिसको कि 85% वेटेज के लिए 150 को 85 पे कन्वर्ट किया गया है और आउट ऑफ 60 इंटरव्यू मार्क्स को कन्वर्ट किया गया है 15 में से, और टोटल जोड़ के फिर बनाया गया है कि आउट ऑफ 100 क्या स्कोर था। तो आप देखेंगे टॉपर जो नेहा वर्मा थी उनका 81.18 वो सब स्कोर देखेंगे। लेकिन हम यहाँ पे देखना ये चाहते हैं कितने लोग ऐसे हैं जिनको इंटरव्यू के मार्क, इंटरव्यू के लिए कॉल किया गया था। तो ये लिस्ट को अगर नीचे की तरफ ले जाए तो दोस्तों आप देखेंगे कि टोटल जो कैंडिडेट है वो 341 है, यानी 341 कैंडिडेट ऐसे थे जो इंटरव्यू में अपीयर हुए थे, इंटरव्यू के लिए उनको शॉर्टलिस्ट किया गया था। तो अब देखते एब्सेंट भी है, मतलब जिनको शॉर्टलिस्ट किया गया था उन सबको मिला के है, क्योंकि आप देखेंगे कि इंटरव्यू में जो लोग एब्सेंट है उनको एब्सेंट चढ़ाया गया है, यानी वो लोगों को भी यहाँ पे काउंट किया गया था। तो जो बुलाया गया था वो 341 लोगों को ही बुलाया गया था। तो 114 कैंडिडेट है, 341, या इसका मतलब साफ साफ पता चल रहा है कि वन इस टू थ्री कैंडिडेट्स को बुलाया गया था, अगर एक सीट पे 3 गुना लोगों को बुला दिया गया। अब दोस्तों बात करेंगे जो फाइनल कट ऑफ थी वो कितनी थी, यानी रिटर्न के बाद जो इंटरव्यू देने के बाद जो फाइनल कट ऑफ बनी 100 में से वो कट ऑफ कितनी गई थी। तो दोस्तों एक पीडीएफ फिर से आपके सामने है 22/3/2019 का, क्योंकि तब तक रिजल्ट डिक्लेयर हो चुके थे। और उसके बाद जो कट ऑफ की डेट है, अगर कट ऑफ देखेंगे आप final cut off TGT W E thirteenth number पे, यहाँ पे आप देख लीजिए थर्टींथ नंबर पे हम एक बार सेट कर लेते हैं। थर्टींथ नंबर पे जो tgtwe की कट ऑफ है वो है जनरल के लिए फिर से 73.83, ये आउट ऑफ 100 हो गया। जो पूरा वेटेज 80 रिटर्न को वन पचास, एक सौ पचास में से 85 पे कन्वर्ट करने के बाद और इंटरव्यू को 60 में से 15 पे कन्वर्ट करने के बाद ऐड किया गया, तो 73.83 जो कट ऑफ है वो जनरल का है, 70.50 आउट ऑफ 100 ये ओबीसी का है। तो जो लोग 70 को सेफ कर रहे हैं, आप बताइए safe score कहाँ से हो रहा है 70? तो 73.83 तो पिछली बार कट ऑफ गई थी, यानी इसके ऊपर वाले बंदे, इस, इतना या इसके ऊपर वाले बंदे का सिलेक्शन हुआ था। तो ये और 63 एससी के लिए 63.83, 62.07 एससी के लिए, बाकी जो हैंडीकैप्स कैटेगरी थी उसमें भी ये पोस्ट, ये कट ऑफ गया है जो आप स्क्रीन के सामने देख रहे हैं। तो ये फाइनल कट ऑफ है। दोस्तों इन सारी चीजों को अगर समराइज करें तो आप देखेंगे, समरी देख लीजिए दो मिनट में। समराइज करें दोस्तों तो आप ये देख पा रहे हैं कि टोटल सीट जो थी 114 थी, जिसमें जनरल की उनचास, ओबीसी की 28, एससी की 30 और एसटी की 7 सीट्स थी। Total candidate in written exam जो अपीयर हुए थे वो थे 11,945, यानी एक पे लगभग 100, मतलब एक सीट पे 100 लोग जो है अपीयर हुए थे। Total candidate in interview, interview के लिए जो उसमें से 11,945 लोगों में से शॉर्टलिस्ट हुए वो 341 लोग, यानी सीट एक है तो तीन लोगों को इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया। अब मार्क्स के बारे में देखें तो आप देखेंगे यहाँ पे कि मैक्सिमम जो रिटन मार्क्स ऑब्टेन किए थे वो 119, 119 स्कोर करने वाले 3-4 कैंडिडेट थे। उसके बाद जो रिटन का कट ऑफ गया था आउट ऑफ 150, जो 150 का रिटन एग्जाम हुआ था उसमें से जनरल के लिए 106, ओबीसी के लिए 105, एससी के लिए 93 और एसटी के लिए 90 गया था। और जो फाइनल कट ऑफ गया था कि जन उसमें जो 85 इज टू 15 था उस समय, जो कि मतलब रिटर्न को 85 पे स्कोर वो लिया, स्केल डाउन किया और इंटरव्यू को 60 में से 15 पे स्केल डाउन किया, उसके बाद दोनों को ऐड किया, तो जो फाइनल कट ऑफ जनरल की गई थी वो 73.83, ओबीसी की 70.50, एससी की 63.83 और एसटी की 62.07। तो ये ओवरऑल डेटा है। कई लोग 200 में से कट ऑफ बता रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा कि 200 में से उनको, उनको कट ऑफ कहां से मिल रहा है, क्योंकि 100 पे आगे कट ऑफ जारी होता है, तो 200 में से बता रहे हैं, कुछ लोग 150 में से बता रहे हैं फाइनल कट ऑफ, तो वो जाने वो यूट्यूब चैनल्स कहां से बता रहे हैं। दोस्तों ये मैं ऑफिशियली आपको इसीलिए कई सारे डॉक्यूमेंट दिखा के बता रहा हूँ ताकि आपको एग्जैक्टली बिलीव हो जाए कि यही जो एक्चुअल फिगर थे पिछली बार के थे। अब आने वाले में क्या safe score होगा इसकी एनालिसिस हम बाद के आने वाले वीडियोज में कर लेंगे, लेकिन पिछले कट ऑफ की सारा डेटा जो है मैंने आपके सामने प्रस्तुत कर दिया है। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ में चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching this video.